Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं exercise 11.3 का question number second देखते हैं क्या है इस suitcase with measures 80 x 48 x 24 cm is to be covered with a tarpulin cloth उसने क्या का है, एक suitcase है, उसकी measurement given है में ये क्या है length, breadth, height इस तरिके से multiply में हो तो ये क्या होती है, length, breadth और height is to be covered with a tarpulin cloth, उस suitcase को एक tarpulin cloth से डखा गया है how many meters of tarpulin of width 96 cm is required कि हमें कितने लंबे tarpulin कपड़े की जरूरत होगी उसको डखने के लिए अगर उस कपड़े की width 96 cm हो, is required to 100, 100 such suitcase 100 ऐसे suitcase हैं, हमारे पास 100 suitcase हैं, जिनको हमने डखना है ठीक हैं, सबसे पहले हम क्या find out करेंगे, एक suitcase को डखने के लिए हमें कितने कपड़े की requirement है, ठीक हैं, उसको फिर 100 से multiply कर देंगे हमारा answer आ जाएगा, चलिए देखते हैं कैसे करना है, सबसे पहले देखते हैं यह जो dimension है, इसको किस तरीके से लिखेंगे हम length of suitcase box, l equal to कितना है हमारा 80 cm, सभी cm में होंगे यह, उसके बाद बात करेंगे breadth की, breadth of suitcase box, b is equal to 48 cm, उसके बाद height of suitcase box, h equal to 24 cm, ठीक है, अब किसी चीज को ढखना हो, cover करना हो, तो उसके लिए हमने क्या find out करना होता है, total surface area निकालना होता है, तो यहां पर क्या निकाल लेंगे हम, total, surface area of suitcase, अब देखो, यहां पर हमें कैसे पता चलेगा कैसी से, length given है, breadth given, height given है, दो तिन्नों चीज़े अलग-अलग है, length भी अलग, breadth भी height भी अलग, तो यह क्या बन जाएगा, हमारा height into length, इसके अंदर value put कर देंगे, twice of length कितनी है, 80 multiply 48, प्लस breadth कितनी है, 48 multiply 24, plus में 24 multiply में 80, इसको simplify करते हैं, twice of 80 की और 48 की multiply करेंगे, तो यहां पर आ जाएगा 3840, plus 48 की 24 की multiply करेंगे, तो 1152, plus 0, 24 की 8 की multiply करेंगे, तो यहां पर आ जाएगा 192, मतलब 1920, इसको simplify कर लेते हैं, twice of, इनको add करते हैं, तो हमारे पास आ जाएगा 2, 1, 9, 6, इसकी multiply की, तो हमारे पास आ जाएगा 13,824 cm2, यह आ जाएगा हमारा area of the suitcase, total surface area आ गया हमारा suitcase का, अब हमें पढ़ता है, कि width जो है, हमारे कपड़े की, वो कितनी है, 96 cm, हमें length पता करनी है, कि इतने area को cover करने के लिए, हमें, कितने length के कपड़े की requirement होगी, ठीक है, अब जैसे मान लिया, यह width तो दिरखी है, हमें कपड़े की, कि यह 96 cm width का कपड़ा है, हमें length नहीं पता कि length कितनी चाहिए हमें, इसको cover करने के लिए, तो कैसे करेंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे लिखेंगे width of the cloth, width of the cloth, वो क्या है, 96 cm, length नहीं given है, तो उसको मान लेते हैं, length of cloth, वो मान लिया कितनी है, L cm, अब length और width given है, तो area कैसे निकलेगा इसका, area of cloth, कैसे निकलेगा, 96 multiply L, length into breadth होता है, तो 96 into L, अब यह कपड़ा चीह है, हमें इसको cover करने के लिए, तो दुन्नों को क्या कर देंगे, हम equate कर देंगे, according to question, यहाँ पे क्या आजाएगा, area of cloth, equal to किस क्या आजाएगा, area of suitcase, यही तो area चीह है, इतना ही तो कपड़ा लगेगा, इसको cover करने के लिए, तो क्या करेंगे, इन दुन्नों को equate कर दिया हमने, तो यहाँ पे क्या आजाएगा, हमारे पास, 96 multiply L, equal to, area of suitcase कितना था, 13,824, L की value चीह, तो L को यही पर रखेंगे, 96 को क्या करेंगे, right side ले जाएगे, यहाँ पे 96 multiply में, इधर आके क्या हो जाएगा, divide में, तो यहाँ पे क्या आजाएगा, 13,824, divided by 96, इसको cancel out करेंगे, तो हमारा यह आजाएगा 144 cm, मतलब इतने length के कपड़े की requirement होगी, हमें, ठीक है, एक suitcase को cover करने के लिए, डखने के लिए, हमें 144 cm length के कपड़े की requirement होगी, अब बट उसने क्या कहा है, कि हमें तो 100 suitcase को cover करना है, एक को cover करने में 144 cm के length की कपड़े की जरूरत है, 100 की क्या किया होगी हमारे को, 100 से हम क्या कर लेंगे, इसको multiply कर लेंगे, ठीक है, अब जैसे मान लिया, एक suitcase को cover करने में, एक मीटर कपड़ा लग रहा है, तो 100 suitcase को cover करने में कितना लगेगा, 100 से multiply कर लेंगे, तो यहां पे देखते हैं, cloth required to cover, यहां पे लिखेंगे, cloth required to cover 100 suitcase, अब एक को cover करने के लिए, 144 cm की requirement है, 100 को cover करने के लिए, 100 से multiply, तो क्या आजाएगा, 144 00 cm, ठीक है, में अंसर निकालना है, तो इसको क्या करेंगे, 100 से divide कर देंगे, 144 00 divided by 100, 20 से 20 मतलब 144 meter, यह आगया मारा answer, यह देखना, यह एक suitcase का cm में है, यह meter में है, ठीक है, तो यह answer आजाएगा हमारा, I hope यह question आपको अच्छे से clear हो गया होगा, कहीं पर कोई doubt अगर आपको लगता है, तो आप मुझे comment कर सकते हैं, otherwise इस channel को subscribe करें, like करें और share करें, अपने classmates को जरूर बताए, thank you students for your love and sport, आने वाली classes की वीडियो भी आपको इस channel पर मिल जाएंगी, thank you students, आपको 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 अपूर्ण करेंगार्पन्स,